किसी एक वस्तु को खरीदने की चाहत ने मन के भीतर जगह बनाई। नया फोर व्हीलर लेना है, पुराना हो चुका है, वहां से अब एक डिटैचमेंट की शुरुआत हो चुकी है। नए सिरे के साथ जाने में हमारी खोजबीन शुरू होती है। बजट क्या है, कौन से कलर की कार की तरफ जाने वाले होंगे, घर परिवार क्या कह रहा है, कौन-कौन सी और स्थितियों को व्यवस्थित करना है, कब लेंगे, किस तरह से लेंगे, फैसिनेशंस साथ में जुड़ती है। उस एक व्हीकल से अटैचमेंट लगातार मन के भीतर से निकल कर आने वाला होता है। इस तरह से चलाएंगे, ये एवरेज होगी, घर परिवार के साथ में खुशी आएगी, आसपास के लोगों के साथ भी ये एक बात निकल कर आएगी कि हाँ, इस व्यक्ति ने अब कुछ हासिल किया है। और वो ही सारी की सारी स्थितियाँ मन के भीतर लगातार चेतन होते चले जाती है। व्यक्ति उस वस्तु को हासिल करता है, सुविधा जनित सुख उसको प्राप्त होते हैं वहाँ से, यानी कि जो एक मटेरियलिस्टिक लग्जरी का पार्ट है उसको प्राप्त होता है। परंतु कुछ ही समय के बाद वहाँ से फिर से एक डिटैचमेंट आने लगता है। जो गाड़ी शुरुआत में बिल्कुल चमक के साथ में थी, हर रोज़ उसको बहुत अच्छे से साफ़ किया जाता था, उसके बाद में उसको कहीं पर भी लेकर जाना है। धीरे धीरे वो प्रक्रिया जब यूज टू अप्रोच के साथ में आती है तो वहीं से एक सेंस ऑफ डिटैचमेंट निकल कर आता है। अब वो वाहन सिर्फ उपयोग की और यात्राओं को पूर्ण करने की एक वस्तु विशेष बनकर रह गया है, इसके अलावा कुछ भी नहीं, क्योंकि फैसिनेशन उससे हायर सेगमेंट के साथ में जुड़ने की तैयारी कर चुकी है। ये sense of detachment with materialistic luxury की जो डेफिनेशन है, ये कई बार जीवन के भीतर निकल कर आने वाली होती है। चतुर्थ भाव ज्योतिषीय आधार पर सुख भाव जरूर है, परंतु सुविधा जनित सुखों को भी दर्शाने वाला होता है। सुविधा जनित सुख जो पूर्ण रूप से सुख की परिभाषा नहीं है, आनंद की परिभाषा नहीं है, परंतु व्यक्ति उसको अपने साथ में जोड़कर पूरे तरीके से वहां पर खुद को व्याकुल कर बैठता है, अपनी भौतिकता के प्रति जितनी भी आकांक्षाएं उसको लेकर चल बैठता है। और ये आकांक्षा एक बार पूरी होती है, दूसरी साथ में खड़ी रहती है। ये प्रवाह लगातार चलते हैं, भले ही वो आसपास के एसेसरीज हो, गैजेट्स हो, टेक्नोलॉजी के साथ में चल रहा कोई भी और फ्रेम हो, भले ही खुद की अटायर्स भी हो, इनके साथ में जीवन है तो ऊर्जा के साथ फैसिनेशन भी रहेंगी, परंतु हम उस फैसिनेशन की कौन से लेवल पर हैं, हर एक समय उसी पीक के साथ में तो नहीं पहुंच जाया करते हैं जहां से एक इम्पेशेंट अप्रोच उस वस्तु को हासिल करने के निकल कर आती है। और जब भी व्यक्ति मटेरियलिस्टिक लग्जरी के साथ में ऐसे फैसिनेशंस को पीक पर देखता है तो खुद के लिए फाइनेंशियल बर्डन्स को भी बढ़ाने वाला होता है और आसपास एक ऐसा घेरा बन जाता है जहां लोग उसको पूरे तरीके से एक सुख के भाव के साथ में लेकर चलने वाले नहीं होते, वो वस्तुओं के साथ में सुख खोजने वाला होता है। ये हासिल करेंगे तो इस तरह की ब्लिस है, इस तरह की लग्जरी है।
परंतु उस लग्जरी के बाद में अगली लग्जरी क्यों नजर आने लगती है? जब मन की परतों को उधेड़ कर व्यक्ति उस बात तक पहुंचता है तो स्वयं की वास्तविकता को समझ पाता है। रविवार का दिवस है, यहां व्यक्ति कई बार शांत भाव के साथ में स्वयं को संभालने वाला होता है। जिस तरह से पुरानी अलमारी को कई बार संभाला जाता है, उसके साथ में सारी चीज़ों को व्यवस्थित किया जाता है, स्मृतियों को अपने साथ में जोड़ा जाता है, ठीक उसी तरह से मन के भी छोटे-छोटे सांचे हैं जिनके साथ में जीवन को स्पष्टता के तौर पर जोड़कर हम खुद को बहुत कुछ देने वाले हो सकते हैं। बस एक बार उस यात्रा की ओर बढ़ने की आवश्यकताएं हैं। इन सारी चर्चाओं के बाद हम आपके समक्ष 6 नवंबर 2022 का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। चंद्रमा की स्थितियां मीन राशि स्थान में ही, कार्तिक मास शुक्ल पक्ष चल रहा है और वहीं रेवती नक्षत्र परिधियां सूर्योदय काल के आधार पर रविवार जैसे हमने चर्चा की और हम dainik rashifal की शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। प्रथमतया निवेदन है आपसे कि आज मानसिक तनाव की स्थितियों से स्वयं को दूर रखें। नौकरी पेशा जीवन के साथ आज भी कुछ कामकाज निकल कर आ सकते हैं जहां से स्वयं को व्यवस्थित करने की आवश्यकता रहेंगी। खर्चों पर नियंत्रण रखने का पूरा ही प्रवाह बनाकर चलिएगा। ये स्पष्टता मन के भीतर तक आप उद्वत करके चलने वाले हों कि कई बार जो छोटी-छोटी बातें घबराहटें देती है उससे आज स्वयं को दूर रखेंगे। शिव उपासना के साथ में जीवन को जोड़ा जा सकता है। यहाँ जो भी कार्य विदेश संबंधी गतिविधियों के साथ में जुड़े होते हैं वहाँ स्वयं को पूरी ही ऊर्जा के साथ में आप लेकर चलने का प्रयास करते चले जाइएगा। भूमि संबंधित कामकाज में स्वयं को आप किसी नए सिरे के साथ में जोड़ना चाहते हैं तो वहाँ पर भी व्यवस्थित क्रम बनाकर ज़रूर चलें। कोई भी महत्वपूर्ण सौदेबाजी है थोड़ा सा इत्मीनान से आप चलने का प्रयास ज़रूर कीजिएगा, ये एक प्रमुख निवेदन है। और वहीं पर जो अस्थमेटिक अप्रोच के साथ में स्वास्थ्य की स्थितियां कई बार नकारात्मकता को लेती है, क्या प्रॉपर बेसिस के मेडिकेशन की और मेष राशि के जातक चल सकते हैं, विचार जरूर करें। वहीं वृषभ राशि, अपनी क्षमताओं पर पूरे तरीके से विश्वास करके चलें। नौकरी पेशा जीवन में यहाँ आज भी जो आपके सामने कामकाज की स्थितियां हैं कल पर टाला जा सकता है, परंतु मन कह रहा है कि आज ही वक्त निकाला जाए। वहीं से व्यक्ति स्वयं के लिए संभावनाओं के सिरे को भी जन्म देता है। ये एक प्रवृत्ति आपके साथ बनी हुई। धनागमन में आप खुद को और ज़्यादा व्यवस्थित करते चले जाएंगे। छोटी-छोटी यात्राओं से संबंधित कामकाज आपको और ज़्यादा बेहतरी दे रहा है। वहीं आप ये भी देखिएगा कि यहाँ सर्वांगीण लाभ के सिरों के साथ में वृद्धि के प्रतिबिंब बने हुए हैं। मानसिक सुख में यहाँ प्रमुख तौर के ऊपर जब वृद्धि हो, व्यक्ति अपने भीतर संतुष्टि के भाव देख रहा हो, तो फिर ऊर्जा के साथ में चलना लाजमी हो जाता है।
पुनः किसी भी किताब के अध्ययन की ओर जाना, खुद को कुछ नया सीखने की ओर लेकर चलना, ये यात्रा क्रम भी यहाँ समक्ष उपस्थित रहता हुआ प्रतीत होता है। हम बढ़ते हैं मिथुन राशि की ओर। नौकरी पेशा जीवन में यहाँ पर आपके लिए संतुष्टि के भाव लगातार साथ में जुड़ने वाले रहेंगे। वहीं पर मानसिक सुख की स्थितियों में वृद्धि है। कमीशन संबंधी कामकाज में आप और ज़्यादा खुद को एक डेवलपिंग प्रोसेस के साथ में देखने वाले होंगे। लेखन संबंधी कार्य में जो भी महानुभाव जुड़े हुए हैं, ऊर्जा का प्रतिबिंब आप अपने जीवन के भीतर लगातार देखते चले जा रहे हैं। मिथुन राशि के जातकों से निवेदन कि यहाँ पर आप भावुकता में किसी भी तरीके का निर्णय लेने से बचें। ये ही वो क्रम है जो आपको व्यापारिक जीवन के अंदर अब कुछ एड ऑन करने की पॉसिबिलिटीज़ के साथ में लेकर चल रहा है। वहाँ आप किस तरह से स्वयं को जोड़ते हैं, ये एक व्यवस्थित स्थिति रखिएगा। वहीं पर माता के स्वास्थ्य को लेकर बनी हुई चिंताओं में अब काफ़ी हद तक कमी आ सकती है और वहीं से आप स्वयं को भीतर तक अब एक संतुष्टि संबंधों के सिरे के साथ देने वाले रहेंगे। कर्क राशि, प्रथमतया व्यापारिक जीवन में भाग्य का सहयोग है। जहां दूसरे लोग रविवार के साथ हैं, आप रविवार में भी कामकाज के साथ हैं। ये मूल मंत्र अपनाकर चलिएगा। यात्राएं यहाँ आपको सफलता के सिरों के साथ में जुड़ रही है। वहीं पर जो कार्य लंबे समय से अटके हुए थे वहाँ पर पुनः रफ्तार निकल कर आ सकती है। आपका जो इंट्यूटिव बेस है उस पर वर्क करते हुए शेयर मार्केट में अगले पूरे ही सप्ताह किस तरह से चलने वाले होंगे, ये एक विचारशीलता अपने साथ रखी जा सकती है। हायर एजुकेशन की जो एक अप्रोच होती है उसमें भी पॉजिटिविटी कंटिन्यूअस नोट पर आपके साथ में बनी रहने वाली होगी। और वहीं आप ये भी देखें कि अपनी क्षमताओं पर विश्वास करते हुए चलिएगा। यही वो क्रम है जहां भाइयों एवं मित्रों का क्रमबद्ध सहयोग आपको मिलता चला जा रहा है। इसमें कोई भी उतार चढ़ाव की श्रेणी उपस्थित नहीं है। वहीं हम बढ़ते हैं सिंह राशि की ओर। प्रथमतया रिसर्च संबंधी कामकाज में आपके लिए बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट रहने वाले होंगे। वहीं से फाइनेंशियल गेन भी बने हुए हैं। ये ही वो क्रम है जो धनागमन की स्थितियों में वृद्धि के साथ खर्चे भी लगातार देता चला जा रहा है। निर्णय अनिर्णय के साथ घर परिवार में जहां पर भी चल रहे हैं, किसी भी हितैषी व्यक्ति से सलाह जरूर लेकर बढ़ें। यहाँ सूर्य उपासना के साथ दिवस की शुरुआत करना अच्छा है। ये निवेदन आपसे करना चाहेंगे कि जो आप यहाँ रिसर्च संबंधी कामकाज के साथ जुड़ चुके हैं, कोई व्यक्ति अब आपके कार्य को देखते हुए कोई भी अवसर आपके सामने रखता है तो वहाँ पर भी अपनी संभावनाओं को जोड़ते हुए आप चलने का पूरा पूरा प्रयास कीजिएगा। यहाँ गैस्ट्रिक ट्रबल से और साथ ही साथ नेत्र संबंधी जो कई बार परेशानी आती है उनसे संभलने का पूरा प्रयास ज़रूर करें। वहीं एक्सपोर्ट संबंधी कार्य में एक हद की सकारात्मकता आपके साथ बनी हुई है। कन्या राशि, व्यापारिक जीवन में स्थितियां आपको सहयोग देने वाली होगी। आत्मविश्वास में वृद्धि के सिरे आपके लिए बने हुए हैं। गृहस्थ पक्ष का सहयोग यहाँ निरंतर क्रम के साथ में चलता चला जा रहा है। आप ये भी देखिएगा कि संतान पक्ष को लेकर जो बेहतर खबरें अब निकल कर आई है उसके बूते आप भावी निर्णय उनके साथ जोड़कर ले सकते हैं। भूमि संबंधित कामकाज हो या निवेश की कोई भी अन्य विधा, घर परिवार के लोगों के साथ सलाह करके ही आगे बढ़ने की पूरी पूरी ज़रूरत रहेगी। जॉब से बिजनेस की ओर शिफ्ट हो रहे हैं, परंतु क्या कुछ और समय टाला जा सकता है या अभी निर्णय लेने के लिए हम तैयार हैं? लोगों से पूछने के बजाय सप्तम भावस्थ चंद्रमा है, व्यक्ति खुद की ओर रुख करे और ये प्रश्न स्वयं से पूछने वाला हो, स्पष्ट उत्तर वहीं से निकल कर आने वाले हो जाते हैं। तुला राशि, प्रथमतया आपसे निवेदन है कि छोटी-छोटी बातों के साथ जो मन कई बार अव्यवस्थित होता है उससे संभलने का प्रयास कीजिएगा। वहीं पर आपके लिए यात्राओं से संबंधित कामकाज में कहीं ना कहीं हल्की फुल्की दुविधाएं सामने निकल कर आ सकती है, उसे भी आप संभलें। यह निवेदन है आपसे कि जो कार्य यहाँ आपने हाथ में ले लिया है उसमें पूरी ही ऊर्जा के साथ में अब आप आगे बढ़ने का प्रयास करते चले जाइएगा। संशय और रुकावटों के घेरों से मुक्त होकर चलने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आपके लिए यहाँ पर रहेंगी। आप ये भी देखिएगा कि मेडिकल और टेक्निकल फील्ड के साथ में आपका जुड़ाव है, डेवलपमेंट के बेसिस आपके साथ में आज बहुत अच्छे से बने रहने वाले होंगे। बैंकिंग संबंधी कामकाज में आप सोमवार और मंगलवार के दिवस में कोई भी बड़े निर्णय की ओर जाना चाहते हैं, किस तरह से जो पेपर को स्ट्रक्चर्ड बेस देना होता है, कहाँ कहाँ एक तरह से दुविधाएं आ सकती है, उसको प्रोएक्टिव बेसिस पर सॉल्यूशन की तरफ तो लेकर चलना होता है, वहाँ विचारशीलता को अपना कर आप ज़रूर चलिएगा। वहीं वृश्चिक राशि, नौकरी पेशा जीवन में यहाँ जो आपको एक से दो घंटे की कोई भी टास्क मिलती है उसमें रिएक्टिव होने से बचिएगा। उसमें यात्राओं का भी शुमार हो सकता है, वहाँ अविचलित भाव से चलें, अपनी क्षमताओं पर विश्वास करके चलने की ज़रूरत रहेगी। शिक्षा संबंधी स्थितियों के साथ में आप स्वयं को वैसे भी व्यवस्थित करते चले जा रहे हैं। एकाग्रता का प्रतिबिंब आपके साथ में निरंतर तौर पर बना हुआ और वहीं एक मूल मंत्र अपने साथ स्थापित करके आप रखिएगा कि जो यहाँ पर लोग आपको बारंबार किसी एक बात से जोड़कर हतोत्साहित करने का प्रयास कर रहे थे और वो पूर्व में घटी घटना है, कैसे स्वयं को हम स्थिर करेंगे, ये विचारशीलता अपने साथ में रखने की पूरी पूरी आवश्यकताएं हैं। और वहीं ये स्पष्टता भी अपने साथ में आप पूर्ण रूपेण बनाकर रखने वाले रहें कि जो हम यहाँ पर किसी भी कार्य के साथ में किसी व्यक्ति विशेष को जोड़ना चाहते हैं, एक बार उसकी पृष्ठभूमि, उसके पास्ट को जांच लेना, परख लेना ज़्यादा आवश्यक रहेगा। तो वहीं धनु राशि, ये वो समय अंतराल है जहां पर माता और पिता के साथ संबंधों में आपको संभलने की ज़रूरत रहेगी। दूसरे लोग नकारात्मकता उत्पन्न करने वाले हो सकते हैं। फ्लेक्सिबिलिटी की अप्रोच को अपने साथ में पूर्ण रूपेण अपनाकर चलिएगा। हृदय संबंधी रोगों से सावधानी बरतें। वहीं पर जो व्यापारिक जीवन के अंदर बड़े निर्णय लेने हैं, एक से दो दिन रुका जा सकता हो तो अच्छा है। वहीं जो आप किसी भी इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हाइपोथेटिक होकर सोचने से बचिएगा। बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड अप्रोच में अपनी प्रिपरेशन को जन्म देना यहाँ अति आवश्यक क्रम कहा जाएगा। वहीं आप ये भी देखिएगा कि जो आप विदेश संबंधी कार्यों में लंबे समय से अटकाव और भटकाव देख रहे थे, वहाँ पुनः त्वरित गति आपके सामने निकलकर आने वाली हो सकती है, जो एक सकारात्मक पक्ष का प्रतिबिंब मात्र है। वहीं हम बढ़ते हैं मकर राशि की ओर। प्रथमतया यहाँ पर आपके लिए भाग्य का सहयोग बहुत अच्छे से बना हुआ है। सुबह सुबह रूटीन को जितना स्ट्रक्चर्ड बेस के साथ में रखेंगे, उतनी ही पॉजिटिविटी खुद के साथ में जुड़ती चली जाएगी। मैन्युफैक्चरिंग संबंधी कामकाज के साथ में संभावनाओं को लगातार जागृत करते हुए आगे बढ़ने का प्रयास ज़रूर करें। और वहीं आप ये भी देखें कि जो कार्य लंबे समय से अटके हुए थे, वहाँ पुनः ऊर्जा आपके साथ में निकल कर आती चली जा रही है। ये भी स्पष्टता के संकेत आपके साथ बने रहने वाले होंगे। और वहीं आप इस बात पर भी गौर करें कि जो आप यहाँ पर गृहस्थ पक्ष के साथ किसी कामकाज की शुरुआत करने वाले हैं, वहाँ पर भी पॉजिटिविटी बनी हुई है, शुरुआत की जा सकती है। फाइनेंशियल बर्डन जो बने हुए थे, कोई ज़मीन साथ में रखी हुई है, उसको फ्री करके भी बर्डन कम करने हैं, निर्णय अब निर्णय है, परंतु आज का सुख चैन पूरे तरीके से आश्रित हो चुका है उस एक स्तर पर, तो हम कैसे एक स्ट्रेट फॉरवर्ड डिसीजन ले सकते हैं, ये थॉट प्रोसेस आप ज़रूर बनाकर रखिएगा। शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि, धनागमन की स्थितियों के साथ में वृद्धि है। कामकाजी जीवन में जो उत्साहित करने वाली प्रवृत्तियां होती है वो भीतर तक यहाँ बहुत गहराई से आत्मसात होकर सहयोग दे रही है। माता और पिता की आशीष से ही निर्णायक कार्यों की शुरुआत कीजिएगा। जहां मानस बना चुके हैं कि इस कार्य की ओर बढ़ना है, तो फिर रुकना किस बात का।
ये बात बारंबार स्वयं को आप समझाते हुए चलिएगा और वहीं आप ये भी देखिएगा कि जो भी व्यक्ति विशेष यहाँ पर आपके लिए षड्यंत्रकारी स्थितियों को निर्मित कर रहा था, वहां पर रिएक्शन देने से बचें। कई बार हम स्ट्रेट फॉरवर्ड अप्रोच में चले जाते हैं, रिएक्टिव हो जाते हैं, उससे आप संभलें। और वहीं आप ये भी देखें कि जो यहाँ पर आप पारिवारिक जनों के साथ में किसी भी कार्य में जुड़ चुके हैं, आगे किस तरह की कार्य योजना बना रहे हैं, अगले व्यक्ति की ओर से कितनी ऊर्जा निकल कर आ रही है कामकाज में, उसके बूते ही आप निर्णय लेने की तरफ जाते हैं तो अच्छा है। वहीं पर नौकरी पेशा जीवन और व्यापारिक जीवन से दूर हटकर आज जो अवकाश की स्थितियां मिल रही है, मन को काफ़ी हद तक संतुष्टि देने वाली हो सकती है। जो हासिल किया है उसके साथ कई बार रुकना, महसूस करना और उसके बाद आगे बढ़ना, ये एक नियत क्रम जब भी व्यक्ति के लिए होता है तो वो और अच्छे से कर्म की ओर प्रवर्तमान हो पाता है और स्वयं की यात्राओं के साथ में सफलता देख पाता है। हम बढ़ते हैं मीन राशि की ओर। आत्मविश्वास में वृद्धि है, गृहस्थ पक्ष का सहयोग आपके साथ में बना रहेगा। कोई भी इंटरव्यू या इनफॉर्मल या फिर फॉर्मल अप्रोच के साथ निकल कर आ रहा है, पूरी ही प्रिपरेशन के साथ में चलें। जो एग्जिस्टिंग वर्क है उसे डिटैच होकर थोड़ा सा गैप देकर उस और बढ़ना यहाँ पर बेहतर। कई बार व्यक्ति को मनोरंजन के साधनों के साथ खुद को जोड़ने की आवश्यकता रहती है, जिससे कि खुद को कामकाज के प्रेशर से थोड़ा सा दूर किया जा सके। आज वहां पर खुद को एक मैंडेटरी बेसिस के साथ में बढ़ाने का प्रयास करें। आर्टिस्टिक फील्ड के साथ में डेवलपमेंट आज भी मौजूद है। अनुशासन पर शासन जो आपने स्थापित करके रखा हुआ है, अंततोगत्वा आपके लिए पॉजिटिविटी निकल कर आने वाली होगी। जिसको कई बार लोग डोमिनेशन मान लेते हैं, आप उसको अधिकार मानकर चलते हैं, तो जो स्वयं को नैसर्गिक तौर पर सही लग रहा है उस और यात्रा को बढ़ाने की पूरी पूरी आवश्यकताएं हैं। तो ये था 6 नवंबर 2022 का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।